Hello everyone, welcome back to my channel Blessings. मैं मनिंदर कौर
और मैं इशप्रीत कौर।
आज फिर से हम आपके लिए लेके आए हैं school readiness activities part Yes, part three लेके आए हैं।
three.
दोबारा कोविड आ गया है तो डेफिनेटली अब पेरेंट्स को सीखना पड़ेगा कि अपने बच्चों को घर पे कैसे ट्रेन करना है। तो पार्ट थ्री देखने से पहले प्लीज़ आप part one and part two go through होंगे, नोट डाउन करते हैं। कई पेरेंट्स बहुत अच्छा फील होता है कि अपने आप को खुद ट्रेन कर रहे हैं। और पार्ट थ्री देखने का फ़ायदा ही तभी है जब आपको पार्ट वन और पार्ट टू की एक्टिविटीज़ पता होंगी। ठीक है जी, ओके। तो आगे हम वीडियो स्टार्ट करते थे क्ले से, अब हम लेवल इंक्रीज करेंगे। चल मेरा बच्चा फोर पीस पजल बनाएंगे, ठीक है, गो फटाफट से, फटाफट, शाबाश, वेरी गुड।
ये यहाँ पे आएगा
घबराना नहीं है कि कोविड आ गया है, थेरेपीज दोबारा बंद होंगी। खुद ही देखिए कि हम लोग कहाँ गलतियाँ कर रहे हैं जो एक थेरेपिस्ट जिसको करेक्ट करता है। दो बहुत बड़ी बड़ी गलतियाँ कर रहे हैं आप लोग। एक तो अपना प्रॉम्प्ट बहुत लेट देते हैं और प्रॉम्प्ट गलत देते हैं। आने वाली वीडियो में, मीन्स इसी वीडियो में आने वाले टारगेट्स में मैं आपको समझाऊंगी आप कहाँ कहाँ मिस्टेक कर रहे हैं। ओके, एक और बात मैं यहाँ पे ऐड ऑन करूँगी, जब भी बहुत सारे बच्चे हैं जो 24-24 पीस पजल करते हैं बट स्टिल उनको पता नहीं है कि अगर हमें कुछ भी बनाना है तो हेड ऊपर आएगा और लेग्स नीचे आएंगी और ये जो बीच वाला पार्ट है टमी जो बीच में आएगा, वो ऐसे ही बना रहे हैं ट्रायल एंड एरर बेसिस पे। तो ये आपके ब-, तो ये आपके बच्चे को समझाना है कि एक्चुअल में कोई भी पीस पजल करने का तरीका क्या है। ठीक है जी, आई कॉन्टैक्ट और रिस्पॉन्ड टू नेम पे साइमल्टेनियसली साथ साथ काम चलता रहेगा। वेरी गुड। और आप टेंशन मत लीजिएगा कोविड का, अ, हम लोग हैं यहाँ पे। आप लोग इवन सजेशंस दीजिए कमेंट बॉक्स में कि और इस काम को बेहतरीन हम कैसे बना सकते हैं। ओके, तो इससे हमने स्टार्ट किया।
सबसे पहले इसकी पैर बनाती हूँ।
यस, ओके, कांची लगी शी, वेरी गुड। चलो चलो फटाफट स्पीड अप करेंगे हम। हम्म, ये है तरीका पजल बनाने का, राइट रीत?
यस।
वेरी गुड। चलिए अब इसी लेवल को हम इंक्रीज करेंगे। हैंड रखेंगे मेरे बेटा। ये देखिए, मैं अब हम करेंगे इमिटेशन का एक स्टेप ऊपर कर देंगे। इमिटेशन में अब हम सिखाएंगे बच्चे को, अ, ब्लॉक इमिटेशन, जिसमें दो रीत के हैं टू और टू मेरे हैं, टू रीत के हैं और टू मेरे हैं। ठीक है, इजी से स्टार्ट करेंगे इशप्रीत, आप मुझे फॉलो करोगे। Do same, दो तरीके से हम ब्लॉक इमिटेशन कराते हैं। एक है सिंपल सा ये तरीका कि मैं बना रही हूँ, बच्चा मेरे पीछे पीछे बना रहा है। गुड, वेरी गुड। और दूसरा तरीका क्या है कि मैं पहले से एक मॉडल सेट कर रही हूँ। इस पर I think you need to wait, है ना? Thank you so much बेटा, वेट करेंगे, मैं मॉडल सेट कर रही हूँ आपके लिए, ठीक है नन्नू? ये मैंने पहले से बना के रख दिया और बच्चा उसके बाद मुझे फॉलो करेगा। वेरी गुड वर्क, लगाइए यहाँ पे। तो आ, इस लेवल को बेटा देखो मैंने क्या किया, ध्यान से देखो, विजुअल टारगेट्स को बढ़ाने के, बेटा मैंने क्या किया है ध्यान से देखिए आप प्लीज। वेरी गुड, ये देखो ऊपर कहाँ लगाया मैंने बेटा, वेरी गुड, शाबाश। तो ये है, एक और मैं आपको इसी का एग्जाम्पल दूंगी। हैंड साउंड सीरिएशन करना है। One pink one orange, one pink one orange. अभी तो आप कंप्लीट करो। One pink one orange, very good, one orange.
One pink, one orange.
ये है सीरिएशन, ये आप किसी भी level तक लेके जा सकते हैं।
One pink, one orange.
Next video में मैं इसका आपको एडवांस दिखाऊंगी कि कैसे करना है, ये आप नोट डाउन करते जाइए। ओके, अब नेक्स्ट है कि हमें साथ साथ बच्चे के फाइन मोटर पे काम करते रहना है। आप बीच में कुछ ना कुछ टारगेट्स बच्चे को देते रहेंगे ताकि तब तक मैं अपना नेक्स्ट टारगेट रेडी रखूं, right? Very good, very good. क्या हुआ, लग गई शी?
Milky.
ओके, दिखाओ कहाँ लगा मेरे बेटे को। देखो जोर लगेगा, फाइन मोटर वर्क है, जोर लगेगा, यही तो टारगेट है। हाँ, very good, very good. Next target अब हम आ रहे हैं फंक्शन और फीचर्स पे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मैं अपने बच्चे को बोलूंगी Ishpreet touch the cap of a pen, this is a feature. Complete चीज में, वेरी गुड, कंप्लीट चीज में हमें किसी पार्ट को इंट्रोड्यूस करना है, that is a feature. Touch the lid of this box, very good. Touch करेंगे इंडेक्स फिंगर से, टच करेंगे इंडेक्स फिंगर से। Touch the wheels of this truck, very good. ये आपने ध्यान रखना है, हमें टच कराना है इंडेक्स फिंगर से। इशप्रीत इसको यहाँ रखो। अब इसका नेक्स्ट टारगेट होगा, मुझे वो दे दो जिसके व्हील्स हैं, वेरी गुड, शाबाश। मुझे वो दे दो जिसकी कैप है, मुझे वो दे दो जिसकी लिड है, वेरी गुड। ये हो गया ओरिजिनल आइटम से, छोड़ो मेरे बेटा, ये है ओरिजिनल आइटम्स पे। फिर हम धीरे धीरे इसको कार्ड्स पे ले आएंगे, मैं आपको दिखाती हूँ। मुझे वो दे दो जिसके बटन है, मुंह से भी बोलना बेटा, पैंट। मुझे वो दे दो जिसके व्हील्स हैं,
Car.
मुझे वो दे दो जो फ्रूट है, ये कैटेगरी हो गई एप्पल। सो, इस तरीके से आपको अपने बच्चों को 25-25 टारगेट पे लेके जाना है, जिसमें फंक्शन और फीचर्स हम कराएंगे। नेक्स्ट हम टारगेट लेंगे एसोसिएशन पिक्चर्स का। आ, बच्चे की लेवल को बहुत बढ़ाना है। जैसे मैं आपको दिखाती हूँ कि मुझे कौन सा लेवल चाहिए। Ishpreet, rubber band goes with
Hair.
hair, table goes with
Kid.
kid, socks goes with
Shoes.
very good, mama goes with
Kid.
okay, mama goes with kid, very good. अब ये
Sorry, uh, Maninder goes with Reet.
Okay okay, अभी क्या है कि हमें हर चीज के लिए कुछ ना कुछ टीएलएम यूज करना पड़ेगा, that is teaching learning material. ये आपको चाहिए होता है क्योंकि मुझे इंट्रोड्यूस करना है, इंटरेस्टिंग बनाना है टारगेट को, ठीक है। आप घर पे बनाएं तो बहुत अच्छा है, नहीं बन पा रहा है तो आप ऑर्डर कर सकते हैं, बड़े ही रीजनेबल प्राइजेस में ये सामान है। Baby, hand sound please. Hen, bat, bag, okay and fish. ठीक है बच्चा, अब हम देंगे बच्चे को, पहले हम टच कराएंगे। Touch baby, touch fish, touch bag, touch bat, index finger, touch hen. Very good. Books goes with, पकड़ो बेटा जल्दी, बुक्स गोज विथ, आंसर बोलना है साथ में, ये आपको ऐसे भी ध्यान रखना है। Bag. Water goes with, water goes with fish बेटा। बॉटल गोज विथ दूध, milk goes with, very good, हिचकी लग गई। Egg goes with, very good, good. Ball goes with. Target है हमारा। अभी हमने इंस्ट्रक्शन लास्ट टाइम ली थी, टू स्टेप इंस्ट्रक्शन, जिसमें मैंने बोला था clap hands and arms up, right. अब हम क्या करेंगे, अब हम आउटसाइड इंस्ट्रक्शंस पे आ जाएंगे। आउटसाइड का मतलब ये नहीं होता है आप यहाँ बैठे और बच्चे को you know एक आधा किलोमीटर दूर <laughs> भेजना है, ये नहीं होता आउटसाइड का मतलब। धीरे धीरे करके मैं टारगेट बढ़ाऊंगी। जैसे अब मैं बोलूंगी कि Ishpreet, okay Ishpreet stand up fast, ये फटाफट फटा, अरे ये क्या हो गया, <laughs> चिपक गया, इधर आओ, इधर आ जाओ, इधर। Okay Ishpreet, I am giving you three colours, okay, और आपके सामने थ्री चेयर्स पड़ी हैं, ठीक है बेटा, और आपको मैं सेम कलर दूंगी, आपको जाके सेम चेयर पे रख के आना है। Ishpreet go put green on green, very good, red on red. देखिए यहाँ पे मेरे दो काम हो रहे हैं, एक हो रहा है matching, blue on blue, Very good, ये हो गया हमारा आउटसाइड। मैंने अभी इनिशिएट किया है अपना बच्चा कि वो कंफर्टेबल हो जाए, इंस्ट्रक्शन फॉलोइंग उसका आ जाए आउटसाइड में, मींस मेरे से दूर जाकर, ठीक है। अगली वीडियो में दिखाऊंगी कि और ज़्यादा दूर कैसे कर। पेरेंट्स, आज भी मैं आपके लिए टू बहुत ही अच्छी गेम्स लेके आई हूँ। डेफिनेटली uh, जब हम अपने बच्चे पे काम करते हैं ना तो हमें परफेक्ट टीएलएम चाहिए, और अगर वो ही लर्निंग मटेरियल बहुत रीजनेबल प्राइजेस में हो तो डेफिनेटली आप लोगों को उसके लिए जाना चाहिए। Clever Cubes की तरफ से ही अगेन हमेशा इनके सामान को मैं बहुत अप्रिशिएट करती हूँ। आज का जो गेम है वो है Shape-A-Thon। इसमें क्या है कि अब हमारा बच्चा है पार्ट थ्री School Readiness activities पे, उस पर हमें अपने बच्चे को शेप्स इंट्रोड्यूस करना है। इसमें हमारे बच्चे को क्या-क्या आएगा, क्या-क्या वो लर्न करेगा, that is categorisation definitely, क्योंकि शेप्स हैं डिफरेंट डिफरेंट तरीके की, तो उसको कैटेगराइज करना आना आएगा कि सर्कल शेप में क्या-क्या होता है, ट्रायंगल शेप में क्या-क्या होता है। उसके बाद है Logicalthinking, बच्चे को सोचना है कि ट्रायंगुलर क्या है और मुझे उसके साथ मैच करना है। जनरल नॉलेज है एंड कॉग्निटिव स्किल्स है, ठीक है। आ, इन सब चीज़ों से ना ऑल टुगेदर अल्टीमेटली आपके बच्चे का लैंग्वेज ही इन्हांस होने वाला है। तो एज है टू प्लस और मैं आपको दिखाऊंगी ये है इंस्ट्रक्शनल गाइड आपके लिए, और इस तरीके के एट ये मिलेंगे आपको शेप के कार्ड्स और फोर्टी एट हैं दूसरे कार्ड्स, ठीक है। तो मैं आपको दिखाऊंगी, आप पहले क्या करेंगे, बच्चे के सामने रखेंगे इस तरीके से, आप बोलेंगे गिव मी स्क्वायर, तो बच्चा आपको स्क्वायर उठा के देगा। मीन्स कि पहले हम शेप्स का इंट्रोडक्शन करेंगे, उसके बाद आप क्या करेंगे, बच्चे के सामने इस तरीके से शेप रखेंगे और इस तरीके से आप उसके सामने कार्ड्स रखेंगे इस तरीके से। तो बच्चा आपको सब में से ढूंढ के निकाल के देगा कि कौन-कौन सी जो चीज़ें हैं वो है सर्कुलर शेप में। बहुत ही इंटरेस्टिंग गेम है और इवन ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट भी ये गेम अपने प्लानर्स में लिख के देते हैं, तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को डेफिनेटली इसके लिए जाना चाहिए। Okay okay parents, so next game है पैकअप। पैकअप का मतलब कि मुझे किसी डेस्टिनेशन पे जाना है, किस डेस्टिनेशन पे जा रही हूँ उसके हिसाब से क्या-क्या मुझे चाहिए सामान, that is called pack up, right. और ये जो गेम है एज थ्री प्लस के लिए है। जिस जिस चीज़ में ये गेम फ़ायदा करेगी वो है visual perception, Logicalthinking, categorising and general knowledge. बहुत ही अच्छी गेम है, वोकैबुलरी इंक्रीज होगी बच्चे की, फोकस इंक्रीज होगा, eye hand coordination definitely. So इस तरीके का आपको बोर्ड मिलता है इसमें, बाकी मैं आपको पढ़ के बताती हूँ। वन गेम बोर्ड है, टेन डेस्टिनेशन कार्ड्स हैं। जैसे ये आपको मैं टू करके दिखाऊंगी अभी। गार्डन और बीच मैंने चूज़ किया है क्योंकि मोस्टली बच्चों को ये पता होता है। सिक्सटी ऑब्जेक्ट कार्ड्स हैं, these are the object card जिसमें से बच्चे को चूज करना है कि अच्छा आज ममा बीच पे लेके जा रही है तो पैकअप में क्या-क्या चीज़ें हम ऐड ऑन करेंगे। Next is twelve gold coins.
After every you know destination ना बच्चा पैकअप करेगा और आप उसको एज अ रिवॉर्ड ये गोल्ड कॉइन देंगे। इसके बाद आप टोकन इकोनॉमी भी यूज़ कर सकते हैं कि अगर आप बच्चा चार कार्ड्स अच्छे से करता है तो क्या डील करेंगे कि चार कॉइन्स पे आपको बच्चे को क्या देने वाले हैं। So it again depends on your creativity जो कि स्पेशल एजुकेशन है राइट ओके सो मैं आपको दिखाती हूँ करना कैसे है। इंस्ट्रक्शनल गाइड बीच में होगा, कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप जैसे आपने चूज़ किया कि बेटा बीच पे जाएंगे तो हमें क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत है, आप इस तरीके से रखेंगे कार्ड्स बच्चे के सामने, ठीक है। तो बच्चा आपको बताएगा कि अच्छा बीच पे जाना है तो मुझे हैट चाहिए, मुझे सनस्क्रीन चाहिए, राइट, ओके, मुझे गोगल्स चाहिए। तो इस तरीके से बच्चा जो है सारा सामान इस तरीके से लगा देगा, मुझे बॉल चाहिए। तो इससे क्या हो रहा है, एक तो बच्चे का जनरल नॉलेज डेफिनेटली इंक्रीज हो रहा है, क्योंकि I don't know, है ना, हम कई पेरेंट्स ऐसे हैं जो बीच पे शायद जाए ही नहीं, तो हमें घर बैठे बैठे इन्फॉर्मेशन अपने बच्चे का इंक्रीज करना है। बहुत ही रीजनेबल प्राइजेस पे दोनों गेम्स हैं, हाईली रिकमेंडेड हैं, आप लोग जाएंगे तो डेफिनेटली आप लोग अप्रिशिएट करेंगे। सो पेरेंट्स, ये था आज का वीडियो। नेक्स्ट वीडियो जो पार्ट फोर हम बनाएंगे स्कूल रेडीनेस पे, वो सारा का सारा जो वीडियो है वो लैंग्वेज इन्हांसमेंट पे होगा। कैसे अपने बच्चों का लैंग्वेज आप इंक्रीज कर सकते हैं घर बैठे बैठे और even through activities. So parents, hopefully video आपको पसंद आएगा। कोविड का टाइम है, टाइम वेस्ट नहीं करना है। मेरे को ऐसा लगता है कि कोविड को भी आप अगर पॉजिटिव वे से लें तो इट्स एन अपॉर्चुनिटी अपने बच्चे के साथ ट्रायल और एरर करने का। आपको देखना है क्या क्या वीक पॉइंट्स हैं मेरे बच्चे में और किस किस चीज़ पे काम करना अभी बाकी है। और इवन आप लोग मुझे भी रेकमेंड करें टेक्निक्स और नए नए तरीके कि मैं आपको और अच्छे से स्पेशल एजुकेशन के बारे में समझा सकूं। सारी ही वीडियोस में आई कॉन्टैक्ट और रिस्पॉन्ड टू नेम का टारगेट आप कंटिन्यू करेंगे। कोई भी कार्ड आप उठवा रहे हैं तो वो आई कॉन्टैक्ट पे आप लोग देंगे, ठीक है जी। तो दोनों गेम्स बहुत अच्छी हैं, आपको आज जितने भी टारगेट सिखाए हैं आपको कराने हैं। बिल्कुल भी डीमोटिवेट नहीं होना है कि मैम स्पीच कब आती है, क्योंकि लास्ट वीडियो स्पीच पे डाली थी। आ, देखो स्पीच आना सबसे बड़ा टारगेट है, ओके, क्योंकि स्पीच एक ऐसी चीज़ है जो टाइम लेती है। पंद्रह दिन में कईयों के पचास वर्ड्स आ जाते हैं और कईयों के तीन महीने में सिर्फ वोवल्स आते हैं, तो इसका कोई प्रिडिक्शन नहीं है। समटाइम्स पेरेंट्स कॉल करके पूछते हैं मैम आपको क्या लगता है मेरे बच्चे का स्पीच कितने टाइम में आने वाला है, तो ये प्रिडिक्टेबल नहीं है। आपको बिल्कुल भी डीमोटिवेट नहीं होना है, काम करते रहना है, आपका बच्चा डेफिनेटली बोलेगा, ठीक है जी। So thank you so much, keep sharing my videos and subscribe my channel. Thank you.